प्रणधार सुंदर साथ जी, आज पंचमी से बीतक का प्रारंभ किया जा रहा है। बीतक का तात्पर्य है बीता हुआ घटनाक्रम, और इस घटनाक्रम में हम देखते हैं कि परमधाम की आत्माएं किस तरह से विक्रम संवत 1638 में श्यामा जी की आत्मा के साथ आती हैं, देवचंद जी के तन से लीला होती है, पुनः दूसरी लीला Prannath जी के स्वरूप में प्रकट होती है और उसके पश्चात छठे दिन की लीला ब्रह्मात्माओं के तन से चल रही है, जो आज इस जागनी ब्रह्मांड में हमें देखने को मिल रही है। इन सारे रहस्यों पर प्रकाश पड़ता है बीतक के द्वारा। यदि आज ये बीतक नहीं होती तो पिछले 300 वर्षों में Nijanand दर्शन का इतिहास शायद अज्ञानता के काले बादलों में छिप गया होता, लेकिन बीतक ने Nijanand दर्शन के अलौकिक ज्ञान को जीवंत बनाए रखा है। आपको मालूम है कि आज से 60 साल पहले वाणी का छपना बहुत कठिन कार्य था। किसी किसी विशिष्ट व्यक्ति को ही Tartam-Vani पढ़ने का सौभाग्य प्राप्त होता था, लेकिन बीतक छोटे से छोटे मंदिर में भी चलती रही, जिसे सबको पता चलता रहा हम परम धाम से आए हैं, हमारा मूल घर परम धाम है, ये संसार सपना है, श्री जी के रूप में स्वयं अक्षरातीत आए हैं। इन सारी बातों की जानकारी बीतक से ही मिलती रही है। और एक घटनाक्रम होने से कम से कम पढ़ा लिखा हुआ सुंदर साथ भी सारी बातों को जान जाता था। इसलिए आज के दिन से बीतक प्रारंभ होती है। एक महीने का ये ज्ञान चर्चा का सत्र चलता है। और आपको मालूम है कि किसी भी समाज को यदि जीवंत बनाए रखने की शक्ति है तो वो ज्ञान में है और भक्ति में है, ध्यान साधना में है। तारतम ज्ञान की ज्ञान धारा के ऊपर कवच के रूप में ये बीतक का ज्ञान है। इस बीतक से Tartam-Vani के अनसुलझे रहस्यों को खोला जा सकता है। किस तरह से हमें अपना जीवन बिताना चाहिए, ब्रह्मात्माओं ने करके दिखाया है। हमें उनके पद चिन्हों पर चलना है और उसकी सारी प्रेरणा बीतक के द्वारा मिलती है। हम सबका सौभाग्य है कि ज्योत्सना बहन जी हमारे बीच में राजकोट से आई हैं। उनके लिए यह स्थान कोई पराया नहीं है, उनका अपना ही है। और आपको मालूम है कि ज्योत्सना बहन तन मन धन तीनों से ज्ञानपीठ के लिए, राज्य की सेवा के लिए तत्पर है। सब महिला सुंदर साथ के लिए प्रेरणादायी है, सबके लिए है। और उनकी की हुई बीतक चर्चा का श्रवण आप करेंगे। अपने अड़ोस पड़ोस के सुंदर साथ को भी और प्रेरित कीजिए कि कल से अधिक से अधिक संख्या में आए। जो भी जिज्ञासु हों, आकर के इस वास्तविक ज्ञान का श्रवण करें। हम कौन हैं, आए कहाँ से हैं, शरीर और संसार को छोड़ने के पश्चात हमें जाना कहाँ है, हमारी आत्मा का नाथ प्रीतम कहाँ है, कैसा है और उसको पाने का साधन क्या है। ये क्रियात्मक रूप से सब कुछ बीतक में सुनने को मिल जाएगा। जैसे हमारे आपके अंदर जिज्ञासा पैदा होती है, वही जिज्ञासा श्री देवचंद जी के अंदर होती है। ग्यारह वर्ष की उम्र में उनके अंदर भी जिज्ञासा जगती है। सोलह वर्ष की अवस्था में घर छोड़कर वो भी निकलते हैं। कैसे कैसे कष्ट आते हैं। श्री जी के साथ पाँच हजार की जमात पन्ना जी कैसे पहुंचती है, मार्ग में किन किन कठिनाइयों को सहन करना पड़ता है, कैसे कैसे अलौकिक व्यक्तित्व हमारे सामने आते हैं। लालदास जी हैं, महाराजा छत्रसाल जी हैं, भीम भाई हैं, जिन्होंने अपने त्याग से हमें प्रेरित किया है कि किस तरह से हम सारे संसार में वाणी के ज्ञान का ध्वज फहरा सकते हैं। यह चर्चा बहुत ही मनोहारी होगी। आप सब सुंदर साथ शांतिपूर्वक इसका श्रवण करेंगे और घर जाने के पश्चात औरों को भी प्रेरित करेंगे कि वे आकर इसका श्रवण करें। प्रणाम जी। मैं राजी से प्रार्थना करता हूँ कि ज्योत्सना बहन जी के ऊपर अलौकिक कृपा बरसाते रहें, जिससे वे सब सुंदर साथ को वाणी का रस पिलाते रहें।
बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे, श्री Satguru महाराज प्रणाम। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे, भजो राज श्यामा श्री प्राणनाथ, सखी जीवन हमारा सखी जीवन हमारा। श्री महामती कहे ए मोमिनो, भया चर्चा का बखर, अब तुम सुनियो चित दे। लाल आगे आए बैठे इन तखत, लाल आगे आए बैठे इन तखत।
अथ तीन स्वरूपों की बीतक लिखते। भविष्य पुराण में राजा कहे जुग चार, वचन जो है व्यास के ताको करो विचार, ताको करो विचार। भविष्य पुराण में। प्राणाधार आत्म संबंधी धाम धनी के लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, तुम्हारे श्री चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। धाम धनी अक्षरातीत महामती के धाम दिल में विराजमान होकर हमारे Nijanand के सिद्धांत के हिसाब से उसके अनुसार श्री Tartam-Vani, कुलजम वाणी, श्री ब्रह्मवाणी और दूसरा श्री बीतक साहेब, श्री लालदासी कृत बीतक साहेब। धामधनी महामती के धाम दिल में विराजमान होकर हम सब सुंदर साथ की आत्माओं को जागृत करने के लिए ये Tartam-Vani का अवतरण प्रगटन हुआ। इतना ही नहीं, सुनियो दुनिया आखिरी जो भाग बड़े है तुम, जो कबू कानो ना सुनी सो दीदार करो खसम। निज नाम सोई जाहिर हुआ जाकी सब दुनी राह देखत, मुक्त देसी ब्रह्मांड को आए ब्रह्म आत्म सत। चोर टाड़ी करु बोलाओ सुख शीतल करु संसार, अनेक विध सुख देऊ मारा साथ ने रास तना आवार। इतना ही नहीं और आगे कहूँ तो पियाए जगाई मोहे एकली मैं जगाऊ बांधे जुथ, क्यों न देखी इन दुनिया जो इनको ना करूँ अखंड।
ये चौपाई जो चरितार्थ करने के लिए महामती जी ने ये जो जागनी का जो उत्तरदायित्व धामधनी ने उस सिर पर रखा, और जब से सृष्टि बनी, बीतक की बात हम आगे ले गए। Nijanand सिद्धांत के अनुसार पहले हम Tartam-Vani के वचनों को समझ रहे हैं कि जब से सृष्टि बनी तब से लेकर आज दिन तक, आज से पूर्व 400 साल जब वाणी का अवतरण हुआ तब तक अभी तक ये संसार, पूरे संसार में कहाँ फैली, कहाँ सबको मालूम है कि अक्षरातीत कौन है। ये अनंत ब्रह्मांडों के मालिक जो अक्षर ब्रह्म है, अक्षर ब्रह्म के पण प्रियतम जो अक्षरातीत है वो कौन है, कैसा है, कहाँ पर है, ये किसी को अभी तक मालूम नहीं हुआ, पता नहीं है। संसार तो आज पानी, पत्थर, अग्नि, देवी देवता, गोबर, जल, ऐसी जड़ पूजा करते आ रहे हैं। जब से सृष्टि बनी युगों युगों से तीर्थंकर, पैगंबर, अवतार, संत, मनीषी, कवि, चाहे कोई भी तपस्वी लोग हो, जिसने इस साधना के पथ पर चलते चलते कई प्रयास किए, कई मेहनत की, ये जानने की कि मैं कौन हूं, मैं आया कहां से हूं और मेरी आत्मा के प्रियतम परमात्मा कौन है। इतना ही नहीं, ऐसे तो कठिनतम प्रश्न इस संसार के छह है कि मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ और ये संसार और शरीर को छोड़ने के बाद जाना कहाँ है। उसके आगे भी और कठिनतम प्रश्न है कि परब्रह्म है तो कहाँ पर है और कैसा है, उसका धाम, स्वरूप, लीला, और इतना ही नहीं, उसको प्राप्त करने का आत्म साक्षात्कार का मार्ग कैसा है। इस सब कठिनतम प्रश्नों को लेकर इस Tartam-Vani का यहाँ पदार्पण हुआ, ये वाणी का अवतरण हुआ। इतना ही नहीं, और मैं आगे कहूँ तो धर्म शास्त्रों के अनुसार आओ सिरे आओ सी सब कोई कहती, आगमी करत पुकार, ये सतवानी सबों की सत ठरी, सब आए करो दीदार।
और हम अभी पूर्व आरती के समय जब प्रकट करते थे तभी उस टाइम हम बोले कि पूर्ण ब्रह्म ब्रह्म से उसकी दूसरी पंक्ति में हम बोले कि शिव सनकादि आदि के इच्छित शेष न पावत पार, अगम जानी के निगम कहावे, खोजी खोजी पछिहारे। अभी मैंने पूर्व बोला ना कि जब से सृष्टि पैदा हुई, युगों युगों से मानव ये जानने की इच्छा करता रहा और इतना ही नहीं, ये उपल हवे सु कहूँ बीजाते नाम केना लहू। जो रास के प्रथम नंबर के प्रकरण में बताया कि ब्रह्मा, विष्णु और महेश त्रिगुण, ये भी बताया कि शिव सनकादिक, तो उसमें भी शिव आ गए और सनकादिक ब्रह्मा जी के जो मानसी पुत्र, ऐसे जो ये संसार के जो सर्वोच्च, चाहे त्रिगुण ले लो या नारायण ले लो, वो भी नहीं जान पाए। और सृष्टि के प्रारंभ में ऋषि मुनियों के द्वारा समाधिस्थ अवस्था में ऋतुंभरा प्रज्ञा के द्वारा जो Veda ओं का अवतरण हुआ, अंगिरा, आदित्य, जो चारों ऋषियों द्वारा वायु, अग्नि, अंगिरा और आदित्य के द्वारा जो ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, ऐसे वेद भी जिसका मूल है अव्याकृत के अंदर जो अक्षर ब्रह्म के मन के स्वरूप है, ये वेद भी उसकी रुचाएं भी खोज खोज के आगे बताया कि खोजी खोजी पची हारे। उसमें बताया कि भाई खोज खोज के, और श्री प्राणनाथ जी की वाणी में दूसरे नंबर कीर्तन ग्रंथ के दूसरे नंबर के प्रकरण में भी बताया, वेद अगम कहे उलटे पीछे, वेद अगम कहे उलटे पीछे, नेत नेत कर गाया, खबर न पड़ी बिंद कहाँ थे उपजिया, खबर न पड़ी बिंद कहाँ थे उपजिया, तो नाम निगम धराया रे साधो, बिंद में सींध समाया, बिंद में सींध समाया रे साधो, बिंद में सींध समाया।
ऐसे Veda भी खोज करने के लिए उसकी रुचाएं गई और आगे जाके क्या बोल दिया, न इति न इति। ये Veda ओं का कथन नहीं है, उसके व्याख्यान ग्रंथ उपनिषदों का कथन है। उसमें बताया कि न इति न इति मतलब आगे हम खोज में तो गए, लेकिन क्या है आगे, ठंडक शीतलता तो प्राप्त हुई, लेकिन उसके आगे वो ये नहीं जान पाए कि अक्षरातीत पर ब्रह्म कौन है। वो अक्षर में ही थक गए, वहां ही रुक गए। अ-, अ-, अव्याकृत जो मन के स्वरूप है, उसके महाकारण में जो Veda ओं का स्थान है, उसके आगे वो नहीं जा पाए, बस अक्षर तक का ज्ञान जान पाए। तो ऐसे ही संसार के और मनीषी और संतजन और कई महानुभाव व्यक्तियों ने जानने की कोशिश की कि लाखों योनियों से, वैसे ही चौरासी लाख योनि की बात कही गई है, उसमें मैं लाखों जन्मों से भटक रहा हूं, तो ये संसार कैसा है, मेरा निज स्वरूप कैसा है, ये अनंत जो ब्रह्मांड बन रहे और लय हो रहे, उसकी, उसको चलाने वाले जो उसकी सत्ता किसके हाथ में है, वो अनंत ब्रह्मांडों के मालिक जो अक्षर ब्रह्म कौन है, ये जानने का भी प्रयास किया। सबने कोशिश की, कई साधनाएं की, अपने शरीर को, अपनी इंद्रियों को, मन को तपाया, इस कष्ट पर कष्ट दिया, लेकिन वो ये नहीं जान पाए कि ये अक्षर और अक्षरातीत कौन है। सब शून्य में आगे कोई पहुंचे तो स्वर्ग से आगे वैकुंठ, वैकुंठ से आगे शून्य में लीन हो गए। समाधिस्थ अवस्था में दसवें द्वार में अपने प्राण को रोक के जो समाधि तो लगाई, लेकिन उसके आगे बहुत तो बहुत नारायण तक पहुंचे। नारायण में इतनी श्री मान ली, चाहे महावीर स्वामी हो चाहे भगवान बुद्ध हो, लेकिन आगे दसवें द्वार के आगे ग्यारहवां द्वार परम गुह्या क्या है, और ग्यारहवें द्वार में पहुंचकर जो हंस अवस्था प्राप्त करने वाले कई ऋषि के कोई आगे महापुरुषों ने जो ये हंस अवस्था प्राप्त की, वो कौन सी जगह है, क्या स्थान है, ये भी नहीं जान पाए। और Prannath जी की वाणी में बताया कि इस संसार सागर से मैंने पांच रत्नों को निकाला जो हद ब्रह्मांड को उल्लंघ के बेहद में पहुंचे। और रास ग्रंथ की प्रथम नंबर की चौपाई में बताया कि सोहेली थई तम थकी એને કોઈ ઓળખતું નથી, સુખદેવે તો કંઈક કથી દૂજા રહ્યા મથી મથી। तो श्री Prannath जी की वाणी बता रही है कि इस संसार में बहुत से मनीषी जन ने खोजने का प्रयास किया, शून्य में लीन हो गए, नारायण और नारायण से आगे कोई नहीं जा पाए। और Prannath जी बता रहे कि पांच रत्नों को खोज कर इस मोह सागर से मैंने निकाला। वो पांच रत्न कौन से हैं, कौन कौन है? तो सुखदेव, सनकादिक जो ब्रह्मा जी के मानसी पुत्र, और कबीर, शिव और महाविष्णु, ये पांच रत्न वो भी कहाँ तक पहुंचे? तो बताया कलश ग्रंथ के माध्यम से कि उसने भी सबलिक को अक्षर मान लिया और केवल ब्रह्म को अक्षरातीत मान लिया। मुंडक उपनिषद में भी प्रमाण बताया और अन्य धर्म ग्रंथों में भी कि त्रिपाद उद्वैत पुरुष, जो अक्षर ब्रह्म के तीन पाद है, क्या? सत्यस्वरूप, केवल ब्रह्म और सबलिक ब्रह्म, ये तीनों पाद विशुद्ध शुद्ध चेतन और अखंड है। और जो चौथा पाद है अव्याकृत ब्रह्म, वो वहां से बार बार सृष्टि बनती है और लय को प्राप्त होती है। इससे आगे भी और बताया कि अक्षरात परत पर, तो उससे भी पर अक्षर, जो अक्षर का अक्षर धाम है वो तो परम धाम के अंदर रंग माहौल के सामने है, उसका पता और उसकी जानकारी, उसकी शुद्धि ये सबको नहीं मिली कि उसके भी अक्षरात परत पर, अक्षर से भी परे जो अक्षरातीत, मुंडक उपनिषद में बताया कि दिव्य ब्रह्मपुरे धाम व्योमोनि आत्मा इत प्रतिष्ठित। दिव्य ब्रह्मपुर धाम में जो ये इसी आत्मा ये जो ब्रह्मात्माएं रहती है उसको कहते दिव्य ब्रह्मपुर परम धाम। लेकिन वहां तक की किसी की पहुंच नहीं रही, सबने अक्षर ब्रह्म तक ही अक्षरातीत दिव्य परम धाम को मान लिया। तो सुंदर साथ जी, मेरा आगे और कहने का यही भाव है कि संसार की आज की स्थिति वर्तमान की देखो और आज युगों युगों से जब से सृष्टि बनी तब से आज दिन तक कई संप्रदाय मत पंथों ने खोज की, लेकिन कोई नारायण से आगे नहीं जा पाए। ये Prannath जी की ये Tartam-Vani आज इस संसार में अवतरण कराने की धामधनी की। और जो और भी आगे बताऊँ तो ये हम सब ब्रह्मात्माओं का आगमन ही इस संसार में आना हुआ। ये किस कारण से? क्योंकि अभी तक किसी को यही पता नहीं था कि अक्षर से परे अक्षर क्या है और अक्षर से भी परे अक्षरातीत दिव्य ब्रह्मपुर धाम परम धाम कैसा है। तो ये सब बातों का जो हमको परिचय हो जाए, सब बातों का हमको जो पहचान हो जाए, यही को कहते हैं बीतक। और बीतक आगे और कहूँ तो इतनी ही मात्र बीतक नहीं, बीतक Nijanand सिद्धांत के अनुसार प्रथम दिन से लेकर हमारा छः दिन की बात की है। सिद्धांत के अनुसार प्रथम दिन ब्रज का, दूसरा दिन रास का, तीसरा श्री मोहम्मद साहेब, चौथा Satguru धनी श्री देवचंद्र जी, पांचवा श्री Prannath जी और छठा हम ब्रह्मात्मा सुंदर साथ का। तो बीतक कहते हैं किसको? और आगे हम समझे तो बीतक अनादिकाल से, ब्रज में तो हम परमधाम में अनादिकाल से लीला कर रहे थे, अभी वर्तमान में कर रहे हैं और अनादिकाल तक ये लीला चलती रहेगी। ब्रज में तो हम अनादिकाल के बाद जब अक्षर और शयन को दोनों को जब इच्छा हुई, एक को अक्षर को ये अक्षरातीत के माहौल में आनंद और प्रेम की लीला देखने की, हम सब ब्रह्मात्माओं को अक्षर का जो ये खेल है, स्वप्न का जो बनने और मिटने का, ये देखने की, दुख रूपी ब्रह्मांड देखने की इच्छा हुई, तभी हम व्रज में आए, तभी ये खेल बना। लेकिन इससे आगे देखो, इससे आगे देखो तो ये कल हम जानेंगे ये बीतक, लेकिन आज मैं बीतक समझाने जा रही हूँ। तो इसके आगे देखो तो अनादिकाल से जो हमारी परमधाम में जो अष्टपहर दिन चौसठ घड़ी लीला हो रही है प्रेम की और आनंद की, तो उसको कहते एक क्षण हम राज्य से अलग नहीं है। जैसे सागरों से, सागर से लहर अलग नहीं होती, सूर्य से किरण अलग नहीं होती, हाथ से ये अंगुली अलग नहीं होती, वैसे हम सब ब्रह्मात्मा सुंदर साथ राज्य से एक क्षण भी अलग नहीं है। रह न सकूं मैं रूह बिन, रूह रह न सके मुझ बिन। तो ये अनादिकाल से जो प्रेम की, आनंद की जो दिव्य लीला चलती रही है और चली आ रही है वर्तमान में, और अनादिकाल तक ये चलती रहेगी। और पहले दिन ब्रज से लेकर छठे दिन में हम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं कि बीतक कोई मानवीय इतिहास नहीं है, बीतक कोई ऐतिहासिक घटनाक्रम भी नहीं है। ये जो अभी धर्म ग्रंथों के आधार पर, पुराणों के आधार पर जो हम घटनाक्रम राजा रानी की और की कोई कथाएं हम सुनते आ रहे मीडियो के आधार पर, ये भी घटनाक्रम कोई बीतक नहीं है। तो है कौन बीतक? बीतक राज्य बता रहे हैं हमको कि बीतक प्रथम दिन से लेकर छठे दिन में हमारे हर कदम पर जो घटना घट रही है, ये ब्रह्मांड जब तक रहेगा, जब तक ये ब्रह्मात्माएं रहेगी, जब तक हमारे जीव का और हमारी आत्मा परात्म में मूल तन में नहीं जगेगी और हमारा जीव की आठ प्रकार की जो बीस है अक्षर के अंतस्करण में जो आठ प्रकार की मुक्ति के स्थान है, उसमें हमारे जीवों को सत्स्वरूप की पहली बहिस्त में ये जीवों को जो शोभा मिलेगी, क्या शोभा मिलेगी? सात प्रकार की बहिस्त वाले जीव हमारे जीवों को परमधाम की आत्मा के स्वरूप में पूजन करेंगे, ऐसे सम्मानित करेंगे। वो मानेंगे कि नहीं वही परमधाम है, सतस्वरूप वही, ये जो बेहद है वही परमधाम है। ऐसी राज्य हमारे जीवों को शोभा देंगे। और इतना ही नहीं, सातवें दिन में ये संसार को जो पूरे संपूर्ण जीवों को अखंड मुक्ति मिलने के बाद सातों प्रकार के जीव अपनी करनी के हिसाब के अनुसार मुक्ति के अंदर अपना स्थान प्राप्त करेंगे और हमारे जीवों की वो पूजा करेंगे। तो ये जो शोभा, ये जागनी ब्रह्मांड में जो मिली है हम जीवों को और हमारी आत्मा को जो पहचान परम धाम में नहीं हुई थी, जो मार्फत की पूर्ण राज्य के दिल की जो पूर्ण पहचान, इसलिए तो राज्य ने वाणी में बताया कि देखन का ठोर इत ही, यही देखन का ठोर है। ये जागनी के जो छठे दिन का और पांचवें दिन की जो लीला पूर्ण हुई तो उसको कहते हैं बीतक।
और वित्त मतलब संपत्ति। वित्त का एक परिभाषा यही भी है, वित्त मतलब संपत्ति। तो किस, कौन सी संपत्ति की यहाँ राज्य बात कर रहे हैं? कोई यहाँ की संसार की तुच्छ संपत्ति, कोई सांसारिक ये पदार्थों की धन मिलकत जवाहरातों की संपत्ति, पैसे नहीं, ये संपत्ति नहीं, परम धाम की जो 25 पक्ष की धाम तलाव कुंजवन सोहे मानिक नेरे वन की जोहे। श्री राज श्यामा श्याम, श्री राज श्यामा श्याम। पश्चिम चौगान बड़ो वन कहिए, पोखरा जी जमुना जी लइए। श्री राज श्यामा श्याम, श्री राज श्यामा श्याम। आठों सागर आठ जिमी के, ये पच्चीस पक्ष धाम धनी के, ये पच्चीस पक्ष धाम धनी के। हुई संपत्ति एक पातशाही अरस की और वाहदत का इश्क सो देखला वन्य रूहों को। जो परमधाम में नहीं जान पाए थे कि जो पूरा परमधाम 25 पक्ष ये राज्य का ही स्वरूप है, एक एक रूप में राज्य का स्वरूप लीला कर रहा है, वो जानने को यहाँ मिला। ये जागनी ब्रह्मांड में, तीसरे ब्रह्मांड में ये पांच में छठे दिन में जो मिला, चौथे पांच में और छठे दिन में, उसको कहते हैं बीतक। और आगे बताया कि महामती, महामती किसको कहते हैं? महामती की जो शोभा मिली Nijanand सिद्धांत के अनुसार, पहले इंद्रावती की आत्मा को महामती की शोभा मिली, कते परंपरा में उसको इमाम मेहंदी कहते हैं। और दूसरी शोभा लालदासी के अंदर बैठी हुई आत्मा आसबाई, आसबाई को महामती की शोभा मिली।
श्री राज जी को जोश, आत्म दुल्हीन, नूर, हुक्म, बुद्ध मूल, वतन, ये पांचों मिल भई महामत वेद कतेबो पहुंची या शरत। तो महामती जिसके अंदर पांचों शक्तियां विराजमान हुई, श्री राज जी का जोश आवेश और श्यामा जी की आत्मा, अक्षर की आत्मा और अशराफिल की जागृत जो बुद्धि, ये पांचों शक्तियां पहले इंद्रावती के धाम दिल में बैठकर जो वाणी का अवतरण करवाया, और वही शक्ति छठे दिन में जब लालदास जी के धाम दिल में विराजमान होकर ये बीतक साहेब का वर्णन करवाने जा रहे हैं, तब लालदास जी ने बोला कि धामधनी अक्षरातीत लेखनी तो लालदास जी की चल रही है, उसको शोभा दी ना कि तुमको यह बीतक लिखनी है। तब लालदास जी ने बोला कि धामधनी मैं तो ठट्ठा नगर से मिला और जुड़ा तो सूरत से, और आगे की जो घटनाक्रम उससे भी आगे, अब फेर के कहूँ मूल मिला वे की बीतक, जैसी आज्ञा धनी की सो बातें बुजुर्ग, तो ये तो मूल मिलावे से लिखनी है, तो ये मैं कैसे लिखूं। तब धामधनी अक्षरातीत ने क्या कहा राज लालदास जी को, आसबाई को, कि तेरे को थोड़ी लिखनी है बीतक, ये बीतक तो स्वयं जो पांच शक्तियों की लीला परमधाम में भी एक साथ में नहीं हुई थी, अक्षर की आत्मा को भी रंगमहल के अंदर क्या क्या लीला चल रही है वो भी अक्षर को परमधाम में थोड़ी पता था। ये लीला भी यहाँ पांचवें दिन में पांचों शक्तियां महामती के धाम दिल में विराजमान होकर जो लीला कर रहे, वही धामधनी अक्षरातीत लालदासी को कह रहे हैं कि आसबाई तुमको थोड़ी लिखनी है, ये पांचों शक्तियां मे, मेरी तुम्हारे धाम दिल में विराजमान हो जाएगी, और ये बीतक तो स्वयं मैं लिखूंगा। आपके तन का सिर्फ, आपके धाम दिल का तो सिर्फ, आपकी आत्मा का तो सिर्फ आधार लिया जाएगा। तो ये महामती आसबाई की आत्मा को भी ये शोभा मिली। और आगे हम बढ़े तो आज का दिन अभी पूर्व चर्चा में स्वामी जी ने वित्त के आधार पर दो मिनट में जो अपना भाव रखा, गुजरात में आषाढ़ वद की तृतीया लिया जाता है और हिंदी के यहाँ ये प्रांत के अनुसार श्रावण की तृतीया का, श्रावण वद की तृतीया का ये दिन लिया जाता है।
आज से पूर्व दो दिन तृतीया चली गई ने, तृतीया और चतुर्थी, और आज तो कृष्ण पक्ष की तृतीया का दिन आया श्रावण मास की। प्राणाधार सुंदर साथ जी, धाम धनी अक्षरातीत श्री जी साहेब जिस तन से मिहराज का तन तो मिहराज का था, जिस तन में इंद्रावती की आत्मा और महामती की शोभा मिली और ब्रह्मवाणी का, Tartam-Vani का अवतरण हुआ, और उसमें भी वाणी का अवतरण तो जामनगर से लेकर पन्ना तक हुआ। जामनगर प्रबोधपुरी अबसा में रास, प्रकाश, खटरुति और कलश की दो चौपाया का, का अवतरण हुआ। उसके बाद कलश सूरत में पूर्ण हुआ। कलश के बाद सनंद अनुपशेर में जब श्री जी ऊँट पर सवार होके अनुपशेर जा रहे थे, तब सनंद ग्रंथ का कुरान का अवतरण हुआ। तत्पश्चात किरंतन जामनगर से लेकर पुराने किरंतन और आखिरी किरंतन और जामनगर से लेकर पन्ना जी तक किरंतन का अवतरण हुआ। तत्पश्चात खुलासा रामनगर और अमुक खिलवत की वाणी भी रामनगर से थोड़ी शुरू हो गई और पन्ना जी जाकर खिलवत परिक्रमा सागर सिंगार सिंधी और मार्फत सागर तक की वाणी उतरी। और क्यामतनामा छोटा और बड़ा, बड़ा क्यामतनामा विक्रम संवत 1743 में जब वसंत सुरखी चित्रकूट में श्री जी को लेकर गए, तब वहाँ बड़ा क्यामतनामा का अवतरण हुआ। वो छत्रसाल जी के जो नाम पर किया गया। और छोटा क्यामतनामा पन्ना जी में। और जो आखिर की जो पूर्ण पहचान, श्रृंगार नहीं महाश्रृंगार, राज्य के स्वरूप का सात बार जो वर्णन हुआ नख से सीख तक का, अब हुक्मे द्वारा खोलिया लिया अपने हाथ हुक्म, मोमिन दिल आए कि अर्श कर बैठे खसम। ये बात तो आगे ले जाएगी, लेकिन मैं पहले ये बता इसलिए बता रही हूँ कि हुक्म से प्रेम का द्वार जो खुल गया और खिलवत परिक्रमा सागर सिंगार की वाणी का जो पन्ना बंगलाजी दरबार में श्री जी से, श्री जी के मुख से इस वाणी से होत है, नजर पड़े बिच बक्का, ये श्यामा जी की रसना पिलावत रस रब का। तो श्री जी के धाम दिल से मैंने अभी बोला ना पूर्व कि जामनगर से वाणी उतरती आ रही थी सुंदर साथ। वैसे तो हमारा वित्त का घटनाक्रम तो दीव बंदर से आगे शुरू होगा, इससे पहले जूनागढ़ की बीतक भी आएगी, लेकिन मैं जो विक्रम संवत 1722 से लेकर जो हमारा पूर्ण ये जागनी का जो ये कार्य शुरू हो जाता है, तो आगे मैंने इसलिए ये बताया सुंदर साथ जी कि रास्ते में भी वाणी तो उतरती जाती थी, सुंदर साथ श्री जी के मुखार विंद से ये चर्चा का रस का अनुभव भी करते जाते थे, चर्चा सुनते थे, ये रस को पीते थे, उसमें डूबते थे। लेकिन 1722 से लेकर दीव बंदर से लेकर नबी, पोरबंदर, पाटन, ठट्ठा, लाठी, मस्कत, अबासी, फिर ठट्ठा, फिर यहाँ से आगे सुहाली गोगा, सूरत से सुहाली गोगा से होते हुए सूरत पहुंचे विक्रम सत्रह सौ उनतीस में। वहां सत्रह महीना हम सब सुंदर साथ का रुकना हुआ और सूरत में बीतक भी जो सत्रह महीने तक घटनाक्रम घटित होते रहे, वहाँ कलश ग्रंथ का भी पूर्ण हुआ। और इतना ही नहीं, वहां से 500 की जो जमात एकत्रित हो गई सुंदर साथ, जिसको कहा गया महाजर, और सूरत से आगे अहमदाबाद, सिद्धपुर, मेरता से होते हुए दिल्ली, गोकुल, मथुरा, आगरा से होते हुए दिल्ली में हम जब पहुंचे और दिल्ली में औरंगजेब को जगाने का जो प्रयास किया, और इतना ही नहीं, हरिद्वार में भी श्री जी निष्कलंक बुद्ध स्वरूप के स्वरूप में जा, जाहिर हुए, शाखा भी शुरू हुई, ध्वजा भी फहराई, और आगे दिल्ली के आगे का घटनाक्रम उदयपुर, मंदसौर, उज्जैन, औरंगाबाद, रामनगर, गड्ढा, मऊ से अगरिया से होते हुए जब विक्रम संवत 1740 में हम पन्ना पहुंचे। कब पहुंचे? विक्रम संवत 1740 में जब हम पन्ना पहुंचे, और पन्ना में श्री जी की लीला 11 साल की रही। कितने साल की? वैसे तो 10 साल सत्रह सौ इक्यावन में अंतर्ध्यान लीला होती है, लेकिन हमारी लीला ब्रज में 11 साल की रही ने। कालमाया का जो ब्रह्मांड था, ये जागनी ब्रह्मांड में भी पन्ना जी में, बंगला जी दरबार में हमारी 11 साल तक की जो लीला रही, और 11 साल में हम सब ब्रह्मात्माओं ने 5000 की जनसंख्या वहां सुंदर साथ ब्रह्मात्माओं की एकत्रित हो गई थी। जो सुंदर साथ ने, अभी मैं बात को जोड़ रही हूं, सुंदर साथ ने अक्षरातीत प्राण वल्लभ प्राणेश्वर Prannath के स्वरूप में पहचान कर ली, और ग्यारह ग्यारह साल तक उसकी नजरों की छत्र छाया में, जैसे हमारे मूल मिलाव में परातम तन विराजमान है, परातम के प्रतिबिंब स्वरूप आत्माएं इस नश्वर जगत में जो, जो ये झूठे तन धारण किए, उस तन को भी राज जी ने बोला ने कि सुपना तर में खीण न छोड़े तो जागता कैसे छोड़े। ये सपने के तन को भी राज जी ने अपनी छत्र छाया में, अपनी कबाई तले, अपनी नजरों तले रखा। कहा? रास्ते में तो कष्ट सहन किया श्री जी ने, ब्रह्मात्माओं ने, शीत का, धूप का, बारिश का, लेकिन वहां जाके ग्यारह ग्यारह साल तक ये रूहल्ला बादल बरसिया, जो चर्चा की वर्षा हुई, चर्चा की वर्षा हुई ग्यारह ग्यारह साल तक धाम धनी के दिल से जो अखंड ज्ञान की धारा प्रवाहित हुई, खिलवत परिक्रमा सागर सिंगार की वाणी उतरती रही, सुंदर साथ पूरी वाणी में डूबते, चर्चा में डूब गए, एक रस हो गए। और डूबने के बाद क्या कोई ब्रह्मात्मा की इच्छा होती है कि बाहर निकले इस सागर से?
और जिसको पहचान हो गई वो ब्रह्मात्मा कभी सहन कर पाती है? इस पहचान के बाद तो चतुर्तृतीया का दिन श्री जी ने अपनी लीला छिपाने जा रहे, अपनी प्रत्यक्ष जो लीला हो रही थी, प्रकृति की मर्यादा का उल्लंघन संसार के कोई भी संत मनीषी महापुरुष कोई नहीं कर सकते। श्री जी ने भी जिस तन में अक्षरातीत की आवेश शक्ति बैठी है, लेकिन प्रकृति की एक मर्यादा है, तो अपनी लीला ओझल, प्रत्यक्ष लीला ओझल करने जा रहे हैं। तो तृतीया के दिन समाधिस्थ अवस्था में मौन होकर बैठ गए। सुबह से लेकर शाम तक श्री जी ने अपनी आंखें नहीं खोली। बंगला जी दरबार पूरा भरा हुआ है, पांच हजार के सुंदर साथ की जमात बैठी है। वो सुंदर साथ भी दुखी हृदय से, एकांत हृदय से, उदास मन से बैठे हुए श्री जी की ओर नजरों से नजर मिलाकर कि हमारे धाम के धनी नजर से नकाडी मुझे अवल से आज दिन, क्यों कर कहूँ मेहर महबूब की जो करत ऊपर मोमिन। ये सुख शब्दातीत के क्यों कर आवे जुबान, बाले से बुढ़ापे लग मेरे सिर पर खड़े सुबान। हमारे प्रियतम की नजरे से नजर मिलाकर जो हमारे धनी ने परम धाम का जो वास्तविक हकीकत का मार्फत का जो सुख दिया है, वो धनी हमारे सामने आज मौन होकर ऐसे समाधि अवस्था में बैठ गए, कैसे सहन कर सके? ये सहन करने की क्षमता सुंदर साथ के अंदर नहीं थी। उदास मन से बैठे, वो भी खाने पीने के लिए घर पे नहीं गए। बस यही समय हुआ होगा, श्री जी ने आंख खोली। अभी का पाँच छह बजे का टाइम हुआ होगा, तृतीया के दिन। आंख खोली, सुंदर साथ उदास मन से दुखी हृदय से बैठे हैं। श्री जी ने आंख खोलकर सुंदर साथ की ओर दृष्टि की और बोले कि सुंदर साथ जी, तुम सुबह से कुछ खाया नहीं, पिया नहीं, ऐसे ही बैठे हो, रो रहे, बिलख रहे सुंदर साथ।
जाओ अपने अपने घर पे कुछ हल्का सा खा के आओ फिर वापस। सुंदर साथ श्री जी के आदेश पर, हुक्म पर अपने अपने घर गए, पास में जो मोहल्ले बने थे धामी, और कुछ हल्का सा जल्दी जल्दी से खिचड़ी कुछ आदि खा के फिर बंगलाजी दरबार में आ गए। फिर श्री जी को देखा तो फिर श्री जी वैसी स्थिति में बैठे थे। समाधि की स्थिति कैसी होती है? समाधि स्थिति में शरीर का, शरीर की कोई क्रिया नहीं, कोई हलन चलन नहीं, हृदय की धड़कन भी बंद हो जाती है, प्राण दसवें द्वार में चढ़ जाते हैं, शरीर पूरा ठंडा हो जाता है, सिर्फ सिर एक गर्म रहता है और शरीर से कोई भी मतलब एक्टिविटी नहीं चलती, कोई भी क्रिया नहीं होती, वैसी एक समाधि की स्थिति होती है। तो सब सुंदर साथ के अंदर एक संशय पैदा हुआ कि श्री जी हमारे बीच से धाम चले गए। क्या हुआ? श्री जी हमारे बीच से धाम चले गए। लेकिन श्री जी अभी बोला ना कि रह न सकूं मैं रूह बिन, रह न सके मुझ बिन, रूहे तुम सब मेरे तन हो, तुम सब दिल मेरा इश्क, हम सब कैसे क्या है, मतलब राज्य के अंग है, उसके तन है। क्या तन हमारे, मान लो ये नेत्र मेरे एक अंग है शरीर के, तो क्या नेत्र मेरे से अलग है? नहीं। ये श्रवण मेरे से अलग है? नहीं। नासिका मेरे से अलग है। तो वैसे हम राज्य के एक एक अंग है, उसके तन है, तो हम थोड़ी अलग होती। लेकिन सुंदर साथ को लगा के श्री जी सुबह से कुछ आंखें नहीं खोली, कुछ बोला नहीं, तो संशय पैदा हुआ और वो भी उदास मन से बैठे रहे। तृतीया की रात बीती, चतुर्थी का सुबह का जो ब्रह्म मुहूर्त का समय है, छह बजे में, रात्रि पूर्ण होने में 45 मिनट दो घड़ी, साढ़ा बाईस मिनट की एक घड़ी, दो घड़ी में 45 मिनट बाकी थी, छह बजने में पौने घंटे बाकी थे, तब श्री जी गहन समाधि अपनी बीच से सुंदर साथ जी अपनी लीला को छिपा लिया, अंतर्ध्यान मतलब गहन समाधि में डूब गए, प्रत्यक्ष लीला को छिपा लिया।
यही संदेश महाराजा छत्रसाल को पहुंचते हैं महू सहानिया में। लेकिन इससे पहले जब बंगला जी की हालत, उस समय की स्थिति को आप देखिए, उस समय को आप अभी फीलिंग लाइए, महसूस करिए कि क्या हाल होगा उस समय का। सुंदर साथ का, हम सब रूहों का, हम तभी भी थे, लेकिन तभी हमारी इच्छा मनोरथ पूर्ण नहीं हुई है खेल देखने का। तो आज भी इसी समय इस Sarsawa की Prannath Jyanpeeth की इस प्रांगण में हम यहाँ बैठे हैं। तब सुंदर साथ ने श्री जी की ओर जब दृष्टि की ने, नजर की ने, तो सुंदर साथ रोने लगे, बिलखने लगे। जहां देखा वहां ही बस अपना शरीर को मतलब क्या किया, वहीं गिर गए, वहीं अपना तन छोड़ दिया। और श्री जी ये बीतक साहेब के जो सात आठ और नौवें नंबर का प्रकरण है उसमें आगे बताएंगे, लेकिन अभी थोड़े सुंदर साथ का नाम बताना चाहती हूँ। उसमें बताया शंकर हजूरी, तभी इसी क्षण तत्काल वही साहित्य, बस एक श्वास भी नहीं लिया। श्री जी जैसे ही गहन समाधि में डूबे, अपनी लीला को ओझल किया जो जाहिर में चल रही थी वो, उसी क्षण शंकर हजूरी लाल मन, जो दस सुंदर सात के नाम बताए, तभी इसी क्षण में शंकर हजूरी, लाल मन, नारायण दास, जसिया भाई, धनजी भाई, गोदावरी बेन, कृष्णी बाई, राम बाई, रतन बाई और अम्बो बाई, ये दस सुंदर साथ में उसी क्षण और भी छोड़ते रहे सुंदर साथ तन, जैसे श्री जी के सामने दृष्टि नजर की उसी क्षण छोड़ दिए। और कहीं तन छूटे, किसी के तन राज्य के हुक्म से नहीं छूटे और बिलखने लगे। और कोई सुंदर साथ दूसरे दिन, कोई सुंदर साथ तीसरे दिन, वैसे ही छोड़ते रहे। वैसे एक साल तक ये लीला चलती रही, क्योंकि जो सुंदर साथ श्री जी के पहचान कर ली थी, उस पर जो पूरी निष्ठा, श्रद्धा और पूरी दृढ़ संकल्प के साथ जो पहचान कर ली थी, उसकी विरह की एक पराकाष्ठा बन गई थी और उसके अंदर एक प्रेम की जो प्यास जगी थी और जो उसके अंदर एक पूर्ण पहचान बन चुकी थी, वो सुंदर साथ श्री जी के बिना कैसे रह पाते। इसी क्षण तन छोड़ दिए। उसी टाइम छत्रसाल जी को मऊ सहानिया में अंतः प्रेरणा होती है, राज्य का इल्हाम अंदर से एक हुक्म होता है कि जाओ, कोई घटित घटना हो रही, घटना घटित हो रही है, कहाँ? पन्ना जी बंगला जी दरबार में।
तत्क्षण छत्रसाल जी अपना भले भाई नाम का जो घोड़ा है उसको लेकर इसी क्षण चले और जब पन्ना जी की ओर आगे बढ़े, रास्ते में हम सबको मालूम है, सबको पता है कि केन नदी पड़ती है। केन नदी अभी का टाइम है ये आषाढ़ श्रावण मास का, तो ये बारिश की भी मौसम, और जो केन नदी है वो घोड़ापुर, मतलब इतना तेज बहाव है, दोनों किनारे इतनी तेज बहाव से चल रही है। छत्रसाल जी ने श्री जी को याद किया। पहले तो सोचा कि कैसे घोड़ा को छलांग लगाऊं, लेकिन श्री जी को याद किया। राज जी तो हमारी बताया ना कि महामती कहे मोमिनो, ये जो दम दम बरतत, ये सब इसका हक का पल पल मेहर करत। श्री जी से हम ब्रह्मात्मा एक क्षण दूर नहीं है। जैसे ही श्री जी को याद किया, श्री जी छत्रसाल के धाम दिल में विराजमान हो गए और घोड़ा को छलांग लगाई नदी के पुर के बहाव में। घोड़ा जैसे ही रास्ते में सरलता से सुगमता से जैसे पार करता रास्ता, ऐसे ही नदी के पुर बहाव में रास्ता पार कर दिया नदी का बहाव, और सामने किनारे पहुंचे। और यहाँ से चलते चलते जब पन्ना जी बंगला जी दरबार में पहुंचे, बंगला जी दरबार में जब छत्रसाल जी रोज ही आते थे, कोई दिन ऐसा होता था कि कोई राज कार्य का कोई काम रहता था तो नहीं पहुंच पाते थे, बीतक साहब में भी बताया, लेकिन रोज ही आते थे तो इतना, इतनी आवाज मधुर मधुर, चर्चा चर्चा की अर्चा, वाणी गायन, चौदह बारियों का गायन भी रहता था, रोज एक एक का टर्न रहता था ना बारियों का, तो रोज इतनी मधुर आवाज वाणी की सुनाई देती थी, संगीत की सुनाई देती थी। इतना शोर मचा रहता था बंगला जी दरबार में। पांच हजार की जमात में आज सुमसाम लग रहा है बंगला जी दरबार। छत्रसाल जी इतने अंदर से मतलब गंभीर और दुखी होने लगे। जब बंगला जी की ओर आगे बढ़े, अंदर नजर की तो सुंदर साथ की ओर जब नजर गई तो देखा कि अरे सुंदर साथ आज क्यों बिलख रहे हैं, क्यों रो रहे हैं, क्या है आज, कैसी ये लीला चल रही है बंगला जी दरबार में। तो बिलखते रोते हुए सुंदर साथ, कई तो सुंदर साथ के तन भी छूटे थे, तो वो ऐसे ही सोए थे। तो देखते देखते छत्रसाल जी का हृदय द्रवित हो गया, दुखी हो गया। आगे जब सिंहा सिंहासन पर श्री जी विराजमान थे, साहेब जी विराजमान थे, वहां छत्रसाल जी पहुंचे तो छत्रसाल जी ने श्री जी को देखकर इतना मतलब अंदर से कष्ट पीड़ा हुई और क्या सोच लिया सीधा, श्री जी धाम धनी ऐसी पुकार करने लगे। क्योंकि जब छत्रसाल जी मंगला जी दरबार में प्रवेश करते थे तो श्री जी बोलते थे कि छत्ता तू आ गया क्या, कैसे परमधाम वाली लाडलिया लाहूत की जाकी असल चौथे आसमान बड़ी बड़ाई इनकी जाकी सिफत करे सुभान, कैसी सिफत छत्रसाल जी की। और आज श्री जी के सामने पुकार उठी उसकी आत्मा और बोले कि श्री जी आप बोलिए कहाँ चले गए, हम सब आत्माओं को छोड़कर आपके बिना हम कैसे रह पाएंगे इस नश्वर संसार में। क्योंकि उसने भी मान लिया, क्योंकि तन को Prannath समझ लिया ने, आपके बिना कैसे रह पाएंगे। तो ऐसे ही उसने तलवार निकाली और उसने सोचा कि जो तलवार से, जिस तलवार से मैंने यवनों का, मुस्लिमों का जो सिर काटा, वही तलवार आज मेरा प्राणांत करे, क्योंकि मैं श्री जी के बिना एक क्षण, सुंदर सा जी ये घटनाक्रम हमारा है, क्या कहूं मैं आगे और विस्तार से कहना चाहती हूँ लेकिन हो नहीं रहा है, मतलब ये किसी का नहीं है। हम तो श्री जी के बिना 400 साल से रह रहे हैं, हमारे अंदर कितना विरह है, कितना अंदर दर्द है, कितनी पीड़ा है। हम तो ऐसा आराम से परिवारों के बीच में, इसलिए तो श्री जी ने बोला ने, साथ जी मैं तुम्हारी गुनेगार, मैं तुमको रुलाया, देखो पहाड़ों में कहीं कहीं जगह मैंने भटकाया, क्या किया तुम्हारे लिए, सही में तो ठीक, नहीं वास्तव में तो सही किया। छत्रसाल जी ने यह सोचा, तब श्री जी फिर समाधि से फिर बोले कि छत्ता तूने मेरे तन को क्या Prannath समझा है? क्या बोला? तुमने मेरे तन को क्या Prannath समझा है? ये तन थोड़ी Prannath है। तलवार खींच ली, देख तू सोच, तू सोचता है ना कि मैं ये केन नदी पार करके मैं यहां पहुंचा हूं, तू नहीं पहुंचा। देख मेरी पीठ के पीछे जो घोड़े के पैर के खुर के निशान है, देख।
तू मेरे पीठ पर मतलब तेरा घोड़ा चला है, मैं तेरे से एक क्षण दूर नहीं हूं। पल पल में तेरे साथ में परमधाम से लेकर आज अभी ये घड़ी, आज के दिन मंगलवार की ये घड़ी साढ़ा सवा पांच बजे की, तब तक मैं एक क्षण तेरे से अलग। तभी तो छत्रसाल को बोल रहे, लेकिन आज किसको सुना रहे हैं? हम सब आत्माओं को सुना रहे हैं ने। सुंदर साथ को मैं एक क्षण तेरे से अलग नहीं हूं, तेरे धाम दिल में बैठा हूं, तेरे धाम दिल में मैं पहरा दे रहा हूं। जैसे एक सिक्योरिटी गेट की सिक्योरिटी करते ने, घर की पहरेदार होते ने, वैसे ही हमारे धाम धनी हमसे एक क्षण अलग नहीं है। फिर छत्रसाल को रोका। छत्रसाल जी ने बोला कि धनी, आपकी आज ये रोज तो आप कैसी सुख में डुबोते थे, कैसी चर्चा, कैसी चर्चा के प्रेम में आप डुबोते थे, आज मेरे को लगा कि मेरे धनी मेरे बीच से अंतर्ध्यान हो रहे। उसके बाद में श्री जी ने और मा क्यामत नामा की एक चौपाई है, सुनत बिछोहा हादी का साबित राखे अपना पिंड, धिक धिक पड़ो तीन अकले वो नाही वतनी अखंड। एक हादी का बिछोहा जुदागी सुन के परमधाम की ब्रह्मात्मा कैसे रह सकती है? तो धिक्कार है इस जीव को, धिक्कार है इस गुण इंद्रियों को, धिक्कार है इस मन को, अनंतस्करण को, जो धाम धनी के बिना रह सकती है। बात तो 400 साल पूर्व की है, लेकिन मैं तो वर्तमान की कह रही हूँ। वो बात तो एक किस्सा बन गई, एक घटनाक्रम बन गया, तो हमारे पर कब घटित होगा, हम कब इस राह पर चलेंगे? बताया ना कि एने पगले आपन चालिए, पगला एरे प्रमाण सुंदर साथ जी, उस राह पर हम सब आत्माओं को चलना है। तब श्री जी ने बोला, छत्ता साकुंडल महाराज जी को कहिया, मैं देखत हूँ है तुमको, तो इस वास्ते सेवा साथ की सौंप चलते हम। साथ सौंपिया श्री राज को, वास्ते शयन के सुकाज, अब सुरत फिरी हम धाम की। मतलब हे छत्रसाल, मैं जाहिर में तुमको जागनी का उत्तरदायित्व तेरे सिर पर मैं दे रहा हूं, मतलब तेरे को मैं सौंप रहा हूं। लेकिन बातूनी में मैं सब सुंदर साथ को छठे दिन में सब सुंदर साथ की आत्मा को धाम दिल, हम बोलते ना अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, ऊपर तले अर्श ना कहिया अर्श कहिया मोमिन कलूब। यहां भी श्री जी ने यह बोला कि सुंदर साथ जी, भले मैं जाहिर में महाराजा छत्रसाल को ये जागनी का उत्तर दे के जाओ महाराजा छत्रसाल तुम जाओ और प्रांत में, और भारत से और प्रांत में तो नहीं, और कंट्री और देशों में भी जागनी के प्रचार का काम करने के लिए सुंदर साथ को सौंपो। वैसे लालदासी, केशवदासी, गोवर्धन भाई, मुकुंददासी, सबको सबको श्री जी अभी काम सौंपेंगे जागनी का। लेकिन अभी छत्रसाल को बोला कि जाओ तुम ये उत्तरदायित्व में तेरे को सौंप रहा हूं, लेकिन बातूनी में मैंने अभी चौपाई बोली ना, अब हुक्मे द्वारा खोल लिया, लिया अपने हाथ हुक्म, मोमिन दिल आई के अर्ज कर बैठे खसम। तो हमारे लिए जो प्रेम का दरवाजा खोल दिया, जाहिर में तो छत्रसाल को छठे दिन में काम सौंपा, लेकिन बातूनी में सब ब्रह्मात्माओं को, ब्रह्मात्माओं के दिल को धाम बना दिया। तो हम हमारे धाम दिल में ही राज्य को खोजेंगे ने। राज्य कहाँ बैठे हैं? परम धाम में तो मूल स्वरूप मूल मिला में बैठे, लेकिन अभी हम सब आत्माओं के जागनी ब्रह्मांड में सब आत्माओं का धाम दिल ही परम धाम है। यही अर्श है, यही मूल मिलावा है, यही युगल स्वरूप की बैठक है। तो यहाँ ये बताया और ये भी बताया श्री जी ने कि लालदास जी तुमको जो घटनाक्रम मैंने अभी पूर्व बीतक में बताया कि जामनगर से लेकर पन्ना जी तक नहीं, मूल मिलावे से लेकर अब तक के घटनाक्रम आप लिखिए। तो लेखनी तो लाल दासी के चली, अंदर बैठा कौन? श्री धाम धनी अक्षरातीत प्राण वल्लभ पांच शक्तियों के साथ विराजमान होकर लालदास जी को ये महामती की शोभा दी और ये बीतक का आषाढ़ वद या श्रावण वद पंचमी को ये शुरू किया बीतक लिखने का। और बीतक पूर्ण होने के बाद जब ये गुम्मर जी दरबार में जब पधराई गई, विराजमान की गई, तो हमारे समाज में आ, सुंदर साथ में कई बार बातें होती रहती है कि नहीं, लालदास जी ने भी बीतक लिखने के बाद जब पधराई श्री जी के चरणों में तब अंतिम प्रणाम कर ली। नहीं, तभी लालदास जी ने अंतिम प्रणाम नहीं की है। लालदास जी ने उसके बाद तो और जागनी का कई काम सौंपा गया। लालदासी उसके बाद कई ब्रह्मात्माओं को भी जागनी के काम सौंपते हैं और प्रांत में और देशों में तो जागनी के काम के लिए लालदासी सब सुंदर साथ को सौंपते। तो तभी लालदासी ने भी बीतक लिखने के बाद अंतिम प्रणाम नहीं किया। हाँ, ये चौपाई है कि यहाँ ते ही खड़े रहे जाको धनिये प्रकड़े हाथ और मोमिन सेवे करे मरद। तो इसमें जो एक चौपाई आती है बीच में भी कि लालदास जी ने ये बीतक लिखने के बाद जब पधराई और अंतिम प्रणाम नहीं, लालदास जी ने अंतिम प्रणाम नहीं की। बाद में जब बीतक पूर्ण हुई श्री जी के चरणों में, मतलब गुम्मट जी में पधराई गई। और केशवदासी जो सिद्धपुर के रहने वाले थे, ये केशवदास जी को जो वाणी का संकलन करने का, सीरियल वाइज जिल्द बांधने का काम भी दिया श्री जी ने कि केशवदास जी वाणी जामनगर से उतरना शुरू हुई है और पन्ना जी तक जो वाणी उतरी है वो सब आ, आगे पीछे कोई क्रम है और प्रकरण भी आगे पीछे है, तो उसकी सीरियल वाइज जिल्द, प्रकरण वाइज जिल्द बांध के आपको ये वाणी की पूर्ण तैयारी करनी है। तो ये वाणी आगे जाके चोपड़ा हवेली में केशवदास जी को जो काम दिया गया, ये केशवदास जी ने ये वाणी पूर्ण की। और सुंदर साथ जी वैसे ही सुंदर साथ को जो काम जागनी का सौंपा गया छठे दिन में और पांचवें दिन की लीला श्री जी ने अपने बीच से प्रत्यक्ष लीला को ओझल किया। और छठे दिन में वो जो चतुर्थी का पूरा दिन शुक्रवार का दिन था, तभी उसी दिन बंगलाजी दरबार में सिंहासन पर विराजमान किया गया और सब सुंदर साथ के दर्शन के लिए रखा गया ये स्वरूप को श्री जी साहेब के। और पंचमी के दिन अभी का जो गुम्मट जी है, श्री जी के टाइम पे बंगला जी तो घास फूस का था, तभी बंगला जी अभी का जो है वर्तमान का वो तभी नहीं बना था, घास फूस का था, तभी वहाँ चर्चा चलती थी बंगला जी दरबार में। लेकिन गुम्मट जी श्री जी की हाजिर जो मौजूद थे, श्री जी थे, उसी टाइम पे सुंदर साथ जी गुम्मट जी बन गया है। वो जो छत्रसाल जी के लड़के है, उसके लड़के के लड़के जो सभासी है, उसने ये बंगला गुम्मट जी तैयार करवाया। तो ये श्री जी की जो मौजूदगी थी, मतलब श्री जी प्रत्यक्ष लीला चल रही थी, तभी उसी टाइम पे गुम्मट जी बन चुका था, लेकिन तभी बंगला जी नहीं थे, घास फूस के थे, वहाँ ही चर्चा चलती थी। आगे अष्टपोर में भी तक आएगी।
तो इसी के बाद सुंदर साथ जी जो काम सौंपा गया केशवदास जी को, लालदास जी को, छत्रसाल जी को और सब ब्रह्मात्माओं को, और पंचमी के दिन, चौथ के दिन दर्शन के लिए श्री जी का स्वरूप रखा गया। और पंचमी के दिन ये गुम्मट जी में जो अभी का हमारी जो सेवा है निज मंदिर में, ये सेवा के नीचे ही जो नीचे ये तह खाने में जिसको बोलते हैं सेलर में नीचे एक भोम नीचे झूले पर श्री जी को विराजमान किया गया और ये नूरी स्वरूप में वहाँ विराजमान हो गए। और हम एक चौपाई के माध्यम से भी सुनते हैं कि इन देहुरी की चुमसी खाक दिल मेहरबान होते पाक। कौन सी देहुरी? देहुरी कोई सीमेंट या रेती या ईंटे की बनी है वो थोड़ी, गुम्मट जी वाले जो आठ गुर्ज और दीवारें बनी वो देहुरी नहीं, महामती का धाम दिल वो देहुरी है जो श्री जी नूरी स्वरूप से झूले पर विराजमान हुए। पंचमी के दिन सब सुंदर साथ ने मिलकर विराजमान किया। और उसी के बाद एक साल तक, एक साल तक ये लीला चलती रही, क्योंकि सुंदर साथ बहुत दुखी थे, बोलते थे कि श्री जी आप चले गए, हमारे बीच से प्रत्येक लीला को छिपा लिया, तो हमको कोई पूछने की जरूरत पड़ेगी, कोई जानने की जरूरत पड़ेगी, तो हम क्या करेंगे। तब श्री जी ने बोला कि मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ, मैं आप सबों के दिल में हूँ, एक जो वाणी उतरी है वो वाणी में हूँ, और मैं नीचे भी आपको कोई ज़रूरी काम हो तो आप मेरे को पूछ लेना। तो नीचे एक साल तक श्री जी को मिलने के लिए हमारे जो प्रमुख सुंदर साथ थे, अग्रगणी सुंदर साथ थे, अमीरुल खासल खास जो मोमिन थे, वो एक साल तक मिलते रहे। एक साल के बाद एक बुढ़िया कोई माताजी आई, उसकी बच्ची की कोई शादी थी, उसने नीचे जाके श्री जी को मिली और श्री जी समझ गए, क्योंकि वो तो आंतरिक लीला भी समझते हैं, तो उसने अपनी अंगूठी वो माता जी को दे दी कि जाओ अपना काम पूर्ण करो। बाद में श्री जी ने सोचा कि ये लीला जो ऐसे ही चलती रहेगी तो आने वाले टाइम में ये काडी का एक चमत्कार के रूप में परिवर्तित हो जाएगी। सुंदर साथ जी जो बातूनी मेहर उस पर वही है, बताए ना कि दो मेहर देखत खेल में, लेक देख लोक देखे ऊपर का जहूर, तो जो ऊपर की लीला सब देखेंगे, लेकिन बातूनी जो ऊपर की मेहर तो सब देखेंगे, लेकिन बातूनी जो मेहर हो रही है कि श्री जी ने जो कभी भी घटी नहीं थी वो घटना, अनघटित घटना क्या, ये Tartam-Vani उतारने का जो अवतरण हुआ, और ब्रह्मात्मा किसी इस ब्रह्मांड में कभी भी नहीं आई थी। बताया ने कोई दूजा मर्द न कहावी एक मेहंदी पाक पूरण, ठीक है, और कई ब्रह्मांड हुए, कहीं होए सी और किन ब्रह्मांडो ना है। तो ऐसी लीला कभी भी अक्षरातीत का आना नहीं हुआ था इस ब्रह्मांड में, तो हमारा भी आना कैसे होता। तो ऐसी जो लीला हुई है, तो ये लीला को वो नहीं देखेंगे जो पूर्ण पहचान यहाँ होने वाली थी, और लोग बाहरी चमत्कार में आदि का लीलाओं में फंस जाएंगे। तो श्री जी ने बोला कि ऊपर का दरवाजा आप बंद कर दो, मैं कहीं नहीं गया हूँ, मैं आप सबको के दिल में हूँ। आप जब भी जरूरत हो वाणी खोलकर बैठना, तो वाणी में मैं प्रत्यक्ष ज्ञान स्वरूप नहीं हूँ, मैं साक्षात स्वरूप में आपको जवाब दूंगा। आप जो भी पूछेंगे मैं आपके साथ मिठी परमधाम के वचनों से मैं आपको जवाब दूंगा। और आप एक सुंदर साथ के दिल में खोजना, मैं दो जगह बैठा हूँ, एक वाणी में और एक सुंदर साथ के दिल में, मेरे को कहीं नहीं खोजना। तो सुंदर साथ जी, उसके बाद केशवदास जी को जो वाणी के संकलन का कार्य सौंपा गया, तो मसौदा में, मार्फत सागर के मसौदे में बताते हैं कि एक साल में कई टाइम कम रहते हैं, उसी वो टाइम के हिसाब से अनुसार ये वाणी का कार्य भी जिल्द का भी पूर्ण हुआ। और वाणी भी जहाँ श्री जी को झूले पर विराजमान किया गुम्मट जी में, उसी पर उसी पर वहाँ जो सिंहासन अभी का है, जो पाट का घाट बनाया है ना, अभी सोने का जो सिंहासन बना, वो पाट का घाट की प्रतिकृति है पूरी। ये पाट के घाट में जो वाणी को, मूल वाणी को पधराया गया है, ये मूल वाणी बताया कि केशवदासी ने जैसे संकलन किया और जिल्द तैयार कर ली और मूल वाणी को वहाँ पधराया गया, और केशवदासी ने जैसे वाणी को पधराया और श्री जी युगल स्वरूप के मूल मिलावे के स्वरूप के भाव लेकर प्रणाम की, तभी श्री जी सिर फिर केशवदास जी का सिर उठा नहीं, अंतिम सेजदा हुआ, अंतिम प्रणाम हुआ सुंदर सा जी केशवदास जी का। और उसके बाद जो आज छठे दिन की परंपरा में सुंदर सा जी जो तीन स्वरूपों की बीतक की जो बात हमने अभी सुना कि अब अतः तीन स्वरूपों की बीतक और तीन स्वरूप कौन कौन से तीन स्वरूप है, और ये जागनी ब्रह्मांड की बीतक है, उसमें चौथे पांचवें सोई शरत कुरान में लिखी 120 बरस चार पाँच छठा दिन जाहिर होवे अरस। तो तीन स्वरूप कौन कौन से है, और क्योंकि समय पूरा होने वाला है तो जो मैं प्रसंग लूँगी ये थोड़ा आगे बढ़ाऊंगी, तो ये कल के घटनाक्रम में एक हिस्सा फिर कट जाएगा, तो मैं यहाँ ही ये बीतक के घटनाक्रम को छोड़ती हूँ। लेकिन इससे पहले ये जो भी हमारा इस चर्चा का प्रसंग चल रहा है उसमें मैं आगे कहूँगी। तो सुंदर साथ जी, पांचवें दिन की लीला श्री जी ने पूर्ण के, करने के बाद छठे दिन में हम सब सुंदर साथ को जो उत्तरदायित्व सौंपा है कि सुंदर साथ जी और आप जागो और जगाओ। और आपको जो पहचान हुई, बताया ना कि सुध तो कछु साथ को नहीं, तुम्हें खुले जो वचन तो तुम बता दीजिए, तू भूले तो मैं जगाऊंगी और मैं भूलूं तो तुम मेरे को पल में दीजिए बताए। तो ये वचन को सार्थक करते हुए सुंदर साथ जी कल की चर्चा में हम आगे पूरा विस्तार से अथ तीन स्वरूपों की बीतक का हम ये घटनाक्रम आगे बढ़ाएंगे, ये प्रसंग आगे बढ़ाएंगे। और आज कल पंचमी के दिन सुंदर साथ जी जो ये बीतक हमारी 400 साल की परंपरा में चलती आ रही है, और स्वामी जी ने अभी पूर्व चर्चा में बताया कि बीतक ने हमारे समाज को जीवित रखा है। बाकी तो वाणी तो आज 60-50 साल से ही समाज में थोड़ी खुली और सब चर्चा सत्संग ये प्रचार प्रसार का काम होने लगा। बाकी तो वाणी सिर्फ बाघा और वस्त्रों से ढकी हुई थी, सेवा पूजा चरणामृत प्रसाद परिक्रमा आदि से बाहर हमारा समाज नहीं आया था। तो आज राज जी ने यही समय उपस्थित किया है सुंदर साथ जी के ये मैसेज सिर्फ ब्रह्मात्माओं के बीच में नहीं, लेकिन सुख शीतल करो संसार और पूरे निज नाम सोई जाहिर हुआ जाकि सब दुनी राह देखत मुक्त देसी ब्रह्मांड को आए ब्रह्मात्म। तो हम सत ब्रह्मात्माएं जो आई है, तो हमारा सबका कर्तव्य ये बनता है कि हम एक एक जन जन को ये मैसेज दे और सबको ये बात बताए कि पार ब्रह्म तो पूर्ण एक है, ये तो तुम अनेक परमेश्वर कहा हो, शास्त्र सब जुदे जुदे और अनेक पंथ सब जुदे जुदे, शास्त्र अनेक बोला हो, लेकिन पार ब्रह्म तो पूर्ण एक है। तो सुंदर साथ जी ये बीतक हमको बहुत कुछ सिखाती है। तो बीतक विरोध सारे विश्व का, भागसी इन बीतक सबको सुख पहुंच ही पहुंचे कदमों हक। तो ये बीतक का घटनाक्रम हम कल पूर्ण रूप से समझेंगे। इतना कहकर यहाँ वाणी को विराम देंगे। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। प्रणाम।